हाई हेलो नमस्का लक्ष्मी सुर्य प्रकाश यूट्यूब चानल पर आपको स्वागत करती हूं मैं हूं लक्ष्मी आज है साटेड़े अभी चे बज़े है मुझे अभी चाल बनाना है बच्चों का कुछ जगड़ा हो रहा है मुझे अभी जाना है ओके फ्रेंट्स मुझे अभी चाई बनाना है अभी देखतेजिये पहले में बच्चों के लिए दूद गरम कर रही हूं बच्चों को बोनमिटा देती हूं थोड़ा सा दूद गरम होने के बाद दूद के साथ सा चाकोस भी आज दे रही हूं बहुत दिन से दोनों जाते थे चाकोस को इसलिए कलमी ने लेकर आगई थी आज दे रही हूं द मैंने ससूर जी और सासो मा के लिए चाई बना रही हूँ दोनों को देने के बाद अपने लिए वितो चुगर चाई बनाती हूँ ये गर्मे बनाया चाई मसाला है ये निसकेफे का गाच का डबा है इस पे मैंने स्टोर करके रख लिया है बनाया मसालख पत्र जाध ज तोनों के लिए हूँ एक प्राइब करिये एक पमेरे मुझे करो जूसा आओ जो में अजय हो अजय हो पिंधुतिस्या जो किमी इसर आदी को कि इसरोग्यूब कर दो कर दो कि दो कि दो किसी जो के दो कि दो कि दो. अब किचन पूरा क्लीन हो गया है ये कुकर बाकी है इसके सोकने के लिए रख लिया है अब हम बजरंगी का मंदिर जा रही है अगवरी का वेट कर रही है वो अंदर है हम कुछ वक्त मंदिर में बैठके प्रशाद लेकर बाहर बैठके दोनों बच्चे का लिया में तो घर में सबको देने के बाद में खा लिया है अपने लिए बैसन का चीला बना रही हूं एक कब बैसन एक बरतन में डाल कर तोड़ा तोड़ा पानी आड़ करके विस्क में बीट करना है क्यूंकि इसमें लंप्स ना आए इसके बाद इस बैसन पर नमक प्याज, कैपसिकम, हरे दनिया और ग्रेट कैरट डाल कर मिक्स करना है इसके बाद एक पिंच पेपर पाउडर, एक रेट चिली पाउडर, एक पिंच और एक पिंच हल्दी पाउडर डाल कर मिक्स करके 10 मिनिट्स रखना है मैं चीला बनाने का वक्त वीडियो अन करना बूल गई I'm sorry for that इस बेसन का चीला वेट लोस के लिए अच्छा सा डायेट रेसीपी है अब सब के लिए डिनर में टोमेटो राइस बना रही हूँ ओईल, राई, हरी मिर्ची, करी लीव्स प्यास डालकर सवते करना है एक मिनिट बाद क्यापसिकम डालकर सवते करके पकाना है क्यापसिकम अच्छे से पकनी के बाद इसमें टामाटर आड़ करके सवते करना है और इसमें मैं जिंजर करलिक पेस्ट डालना बूल गई थी अब डाल रही हूं और इसमें अल्दी पाउडर वांगेबाद पाउडर नमक मिक्स करके हरे दनिया डाल कर अच्छे से मिक्स करना है इसके बाद इस पर बॉयल रैस डालना है और अच्छे से मिक्स करना है अब सबका डिनर हो चुका है अब आती है बरतन वाश करने की मैं डिनर प्रिपेर करने के बाद स्टोव को क्लीन कर लिया था बरतन वाश करने के बाद मेरा किचन का काम खतम होता है कर दो अब कपड़े को मुझे ड्राइयर पर डालना है ड्राइय होने के बाद चैर पर रखकर सुबा इसको सुखा दूँगी अबी मुझे सोने के लिए जाना है मेरा काम कतम हुआ है अब को एजुम का कैसा लगा मुझे जरूर बताएगा अब को कैसा लगा मुझे जरूर बताएगा अच्छे लगे तो प्लीज सब्सक्रेट टूमें चानल प्रेस बेल एकन प्लीज लाइकन शेयर कर लीजिए आपको एज व्लॉग कैसा लगा अच्छे लगे तो कुछ कमेंट कर लीजिए मुझे भी जाना चाहिए आपको कैसा लगा मेरा व्लॉग यह बात अब कर दो दाट्स इत्ट फ्रेंड्स ओके फ्रेंड्स बाई लव यू आल टेक केर हर हर महादेव